ज्ञान और ध्यान का अद्भुत संगम, इन सब बहुत खूबसूरत बातों पर, बहुत इंटरेस्टिंग बातों पर हम चर्चा करेंगे। हमारे बीच आ रहे हैं हमारे पहले पहले पैनलिस्ट सुनील भगत जी। सुनील भगत जी स्वामीनारायण आश्रम के संस्थापक और ध्यान और गंगा आरती का खूबसूरत संगम करने वाले एक बहुत अद्भुत व्यक्ति। आपका बहुत बहुत स्वागत है सर। सर जैन सर हमारे नॉर्थ के सीनियर मोस्ट पिरामिड मास्टर, जोरदार तालियां। इतनी इंपॉर्टेंट बड़ी बड़ी positions as the income tax commissioner, उनके बावजूद हमें लगता है हम बहुत बिजी हो जाएंगे, लेकिन उसके बावजूद सर ने ध्यान का प्रचार जोर शोर से, पत्री सर के साथ बहुत सारा ट्रैवल, और सर ने आपने गंगा रिजॉर्ट में एक छोटा सा पिरामिड भी देखा होगा, वो भी सर के ही सौजन्य से आ, उसकी कंस्ट्रक्शन हुई है। So a great master, welcome to you sir. अब अब आ रही हैं हमारी पैनलिस्ट इप्सिता पुजारा जी। आइए इप्सिता जी, भुवनेश्वर से इप्सिता जी, और ध्यानी, साथ ही साथ बहुत सारी किताबों का अध्ययन करने वाली इप्सिता जी आज हमारे साथ बहुत अद्भुत ज्ञान साझा करेंगी। आप सभी का स्वागत है। सो, सुनील भगत जी, आपसे पूछना चाहूँगी कि जैसे हमारा आज का टॉपिक है गुरुज ऑफ इंडिया, तो लोग बड़े कंफ्यूज रहते हैं, guru किसको बोलें, guru क्या guru क्या होता है जी, उसके बारे में कुछ प्रकाश डालिए।
जी guru का मतलब होता है जो हमें मार्गदर्शन करे, हमारी बातों को समझे, हमारे लेवल को समझे और वहीं से हमें आगे बढ़ाए, उसे guru कहते हैं। स्वामीनारायण संप्रदाय की स्थापना का दो सौ वर्ष अभी जो वडताल के अंदर मंदिर बना है, भगवान स्वामीनारायण खुद अपने हाथों से बनाया था। उनको अभी सात नवंबर से पंद्रह नवंबर तक बड़ा प्रोग्राम है, दो सौ साल हो चुके। तो परंपरा अविरत चलती आ रही है। ये संप्रदाय पूरे विश्व में फैला हुआ है। उनका जो अगर बेस कहा जाए, क्यों इतना फैल रहा है, क्या है इसका रीज़न, क्यों इतने सारे लोग जुड़ रहे हैं, तो उनके अंदर सबसे पहली बात जो पिरामिड की जो कुछ सिद्धांत है वही सिद्धांत स्वामीनारायण संप्रदाय के सिद्धांत को भी मिलता जुलता आता है।
जी जी, धन्यवाद सुनील भगत जी। सर, आपसे जानना चाहेंगे guru तत्व क्या होता है, guru कौन होता है?
अभी जैसा स्वामी जी ने बताया, guru का मतलब होता है मार्गदर्शक, लेकिन आध्यात्मिक परिवेश में guru का मतलब होता है जो कि ज्ञान अज्ञान के अंधकार को दूर करे। और guru कोई व्यक्ति विशेष नहीं होता, व्यक्ति विशेष भी हो सकता है, अदरवाइज guru एक तत्व होता है। तो बहुत सारे guru ऐसे रहे मास्टर्स इंडिया में जिन्होंने कहा कि मैं guru नहीं हूँ, मैं तो उस guru तत्व को रिप्रेजेंट करता हूँ जो कि ज्ञान की शक्ति है और उसको मैं ट्रांसमिट करता हूँ। जैसे अपने पत्री सर, उन्होंने किसी अपने को कभी भी guru नहीं माना, वो हर एक को guru कहते थे, we are having a master master relationship. तो guru का मतलब है जो अज्ञान के अंधकार को मिटाने के लिए आपके अंदर बैठे हुए परमात्मा उस guru तत्व से आपका संपर्क करा दे।
जी सर, धन्यवाद। ये बहुत सुंदर परिभाषा, मतलब एक अंडरस्टैंडिंग बहुत सुंदर है कि guru तत्व सभी के भीतर है। तो सर एक बात आपसे और जानना चाहूँगी कि जैसे पत्री सर कई guru हुए हैं, कई guru परंपराएं हुई हैं, आप ओशो को ले लीजिए, मान लीजिए पत्री सर, बुद्धा, कोई भी आप guru ले लीजिए, हर परंपरा को बिलोंग करते हैं। तो ये जो guru परंपरा है, ये माने ये ये सब क्या अलग हैं क्या? ये आप और मैं अलग, मैं मेरा भगवान अलग, ऐसा ऐसा कुछ है क्या अंडरस्टैंडिंग?
जब मास्टर या guru कहते हैं कि मैं भगवान हूँ, तो वो जो मैं है वो आपका मैं और मेरा मैं एक है। ये यहाँ के संतों ने, यहाँ के गुरुओं ने बताया। जैसे रमन महर्षि, निसर्गदत्त महाराज, वो कहते हैं मैं ही परमात्मा हूँ और वो शाश्वत मैं सबका एक ही है। एक दूसरा एक दूसरा मैं है जो अहंकार युक्त मैं है, और वो परिचय में हम अहंकार रूपी मैं से अपने मैं को अलग कर लेते हैं, अन्यथा सबका मैं एक ही है और वही परमात्मा स्वरूप, ज्ञान स्वरूप, ब्राह्मण शक्ति है।
तो जो सर बोलते थे I am that I am, ये वही है, मैं वही मैं वही हूँ।
यस यस या
<laughs> जी सर, बहुत खूबसूरत। आपने बड़े ब्यूटीफुली सर की और सभी गुरुओं की वाणी को आपने एक धारा में एक्सप्रेस किया। इप्सिता जी, आपसे जानना चाहूँगी कि आप आज बात करेंगी स्वामी अच्युतानंद जी पर, तो ये क्या मतलब इनकी टीचिंग्स क्या हैं? हम लोग ज़्यादा परिचित नहीं हैं अच्युतानंद जी से, आप भुवनेश्वर से हैं, तो आप आप कुछ बताइए इन guru के बारे में।
guru और guru तत्वों के बारे में बताने से पहले मैं बोलना चाहूँगी, गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरुर्देव महेश्वर गुरु साक्षात परम ब्रह्मा तस्मै श्री गुरवे नमः। मैं उस guru, वो परम guru जो ब्रह्मा होके हमारे अंदर क्रिएशन कर रहा है, जो विष्णु बनकर हमारे अंदर हम ही को पालन कर रहा है, और जो महेश होकर हमारे अंदर की अहमिका को, नकारात्मक ऊर्जा का दमन कर रहा है, नाश कर रहा है, उस महेश को, और परिशेष में वही ब्रह्म स्वरूप हमारे अंदर बैठा है। उस ब्रह्म को जगाने के लिए जितने guru इस धरामंडल में आए हैं, परम guru मंडली, ब्रह्मर्षि पितामह patriji, पंच सखा, और आज जिस guru के बारे में मैं बताने जा रही हूँ, संत अच्युतानंद दास, उन सभी को हृदय से नमन करती हूँ।
जी इप्सिता जी, तो आ, आ, आप स्वामी अच्युतानंद जी के बारे में लोगों को कुछ बताना चाहेंगी, मतलब कि वो guru जी के बारे में, क्योंकि लोग जानते नहीं हैं ज़्यादा।
अच्युतानंद दास, संत अच्युतानंद दास सिक्सटीन सेंचुरी के एक महान संत हैं, जो पूर्व भारत में एक आध्यात्मिक क्रांति लाई। तब जो समय था भक्ति मार्ग का, और भक्ति में लीन, वहाँ में ज्ञान मिश्रित भक्ति, ज्ञान को, ज्ञान के तत्व को भक्ति में मिश्रण करके वो एक सहज मार्ग लाए। सबको, हर एक श्रेणी को, हर एक वर्ग को, हर एक प्राणी को, जैसे patriji कहते हैं हर एक को ध्यान करने का पूरा अधिकार है, वैसे ही उन्होंने हर एक व्यक्ति को, चाहे वो उच्च वर्ग में जन्मा हो या नीच कुल में, सो को लो कास्ट, सभी को साधना करने के पूर्ण अधिकार है। ये बात उन्होंने की। वो एक महान संत हैं, वो दिव्य दृष्टा हैं, वो सदियों से हैं, मतलब वो सत्ययुग में कृपाजल थे, द्वापर में वो सुदामा, त्रेतया के नल, और कलयुग में अच्युतानंद, जिनको कि भारत के नोस्ट्राडमस कहा जाता है। उनकी भविष्यवाणी जो मालिका है वो आज तक उनकी तरह अच्युत है। मतलब ऐसी कोई वाणी नहीं है जो आज तक फलित नहीं हुआ है। तो ये शायद ये समय की, ये शिफ्टिंग के समय में उनका बात, उनका चर्चा होना शायद ये भी एक डिवाइन प्लान है।
तो क्या आप ये कहना चाहते हैं कि ये भी लिखा हुआ है उनकी आ, मालिक मालिक क्या बोल रहे हैं मालिका में कि कोविड आएगा, कोविड हमारे जीवन में, सभी के जीवन में एक बड़ा शिफ्टिंग, बड़ा ह्यूज शिफ्ट का टाइम आया था, क्या ये भी लिखा है?
मालिका, यस यस यस, ये भी लिखा है।
लेकिन वो नाम कोविड तो नहीं हो सकता।
यस, उन्होंने ये लिखा था, आसिब आसिब हुरी पड़ुथिब केही न जा केही न पारिबे जानी, आसिब आसिब हुरी पड़ुथिब केही न पारिबे जानी। आ रहा है आ रहा है, वो जो भय, वो कोई विचार नहीं कर पाएगा क्या हो रहा है। एपरि व्याधि होइब संसारे, एपरि व्याधि होइब संसारे, बळद मुखे तुंडी भरी। माने जैसे ऑक्स के मुंह में, बलद के मुंह में जैसे तुंडी होता है, सबके मुंह में मास्क लगेगा। तो आप सभी कोविड के समय में तुंडी लगाए हैं, सभी कोई वो मास्क पहने हैं, जो कि वो उस समय की भाषा, उस समय की बोली में रचना किए हैं।
Very interesting. Jain sir, आपके पास आना चाहूँगी। जैन सर, आप आ, आज हमारे को जिन guru के बारे में बताएंगे, वो है रमन महर्षि जी। सो, रमन महर्षि जी से वैसे तो सर आपने अपने जीवन काल में बहुत सारे सिद्ध पुरुषों से आप मिले, आप जैन परिवार में जन्मे सर, और जैनों के जैन जो गुरुज हैं उनकी उन्होंने बहुत डीप अध्ययन भी किया सर ने। तो सर, रमन महर्षि जी के प्रति ये आकर्षण कब और कैसे हुआ और क्यों आपको उनकी टीचिंग्स इतनी अट्रैक्टिव लगी?
हम सभी के अंदर जिज्ञासा का भाव होता है, लेकिन सच्चा जिज्ञासु वो होता है जो उसमें पूरी तल्लीनता से किसी के भी मार्गदर्शक के पास जाए। और अच्छे सीकर का ये दायित्व है, जिस भी मार्गदर्शक या guru के पास जाए उससे पूछे, क्या आपने अपने भगवत स्वरूप के दर्शन किए हैं? क्या मुझे आप अब मेरे भगवत स्वरूप के दर्शन करा सकते हैं? मैं इसी मेथड को, इसी सूत्र को लेकर के सब जगह गया, जैन संतों पे गया, बौद्ध संतों पे गया, बहुत जगह मैं गया, लगभग सौ डेढ़ सौ मास्टर से मैं मिला। उसी क्रम में patriji से मेरी भेंट हुई। तो बहुत सारे मास्टर्स को तो खुद ही उनके अंदर वो पूरे कॉन्फिडेंस से ये नहीं कह पाते थे, वो कहते हैं ये तो यात्रा लंबी है, ये तो कोटि कोटि की यात्रा है। तो that is called progressive path of meditation, जिसमें आप अपने कर्मों को धीमे धीमे बंद करते हुए धीमे धीमे धीमी गति से आपको रियलाइजेशन होता है। मुझको ये बात जची नहीं, तो उस बीच में मैंने एक किताब पढ़ी, a search into secret India, that is a book by Paul Brunton, जो कि एक यू के के जर्नलिस्ट थे, और उनको बताया गया कि India is full of sages, full of saints. तो वो ट्वेंटियथ सेंचुरी में इंडिया भ्रमण को आए दो एक डेढ़ साल रुके और सब जगह उन्होंने खोज की, उनको कोई भी ऐसा रियलाइज सेज नहीं मिला जिससे उनकी वो जिज्ञासा शांत होती। अंत में जब वो वापस जा रहे थे तो शंकराचार्य कांची कोटि पीठम पे वो गए और वो बड़े ही निराश थे, मैं क्या करूं, मैंने तो सोचा था यहाँ पर तो जगह जगह संत ही भरे हुए हैं, मुझे तो कोई मिला नहीं। उन्होंने कहा आप निराश नहीं हो, आप तिरुवन्नमलाई में जाइए, वहाँ पे एक सेज है रमन महर्षि, वहाँ पे आपको ये सेंस ऑफ फुलफिलमेंट मिलेगा। फिर वो पॉल ब्रंटन वहाँ पे गए रमन आश्रम में, महर्षि रमन से मिले एंड वहाँ पे उनको चार पाँच दिन में वापसी करनी थी यू के की शिप से, अपना समय उन्होंने और बढ़ाया और उनको वहाँ पे रियलाइजेशन हुआ। उसके बाद उन्होंने वो किताब एक छापी है सर्च इनटू सीक्रेट इंडिया, जिससे रमन महर्षि का नाम पूरे वर्ल्ड में विख्यात हो गया और सब देशों से पारसीज, ज्यूज, क्रिश्चियंस, सब जगह से लोग आए, क्योंकि उनका मार्ग जो है ज्ञान मार्ग है and it is called direct path. वो कहते हैं here in this moment you can realise your true self, क्योंकि वो भगवत सत्ता आपके भीतर है, वो कहीं बाहर से प्राप्त नहीं होनी है। यदि परमात्मा सर्वत्र है, सब में है, सब समय है, तो इस समय ही क्यों नहीं? यदि आप उसको फ्यूचर में टालते रहेंगे तो मास्टर कहेगा अभी नहीं, अभी नहीं, अभी नहीं, तो वो कभी नहीं हो जाएगा। तो मैंने फिर उनके जो भी सूत्र थे वो पढ़ने शुरू किए। Last fifteen twenty years I have been going to Raman Ashram and then I had those glimpses of realization through that direct path of self inquiry. और उसी के साथ दूसरे एक मास्टर हुए हैं निसर्ग दत्त महाराज, जो मुंबई में रहते थे and his famous book is I am that, जो कि एक मराठी तीन चार दर्जे ही पास थे, अद्वैत वेदांत के टीचर थे, और उनको भी बाहर से मिलने बहुत सारे लोग सीकर्स आए और many of them have got the realization. And now this particular direct method of non dualism is being practiced all over the world, but by a limited number of people only.
धन्यवाद सर। स्वामी जी, आपसे जानना चाहूँगी, हमें स्वामी नारायण के बारे में कुछ बताएं। जी।
स्वामीनारायण संप्रदाय मूलतः वैष्णव परंपरा से चलता आ रहा है। भक्ति मार्ग, भक्ति मार्ग के साथ साथ भगवान स्वामीनारायण ने कहा है कि आत्मभाव से भक्ति करना चाहिए, देह भाव को भूल कर। अगर आप शरीर बन के कुछ करेंगे तो थोड़ा समय कर पाएंगे, आत्मभाव से करेंगे तो नेक्स्ट लेवल तक आप पहुंच पाएंगे। स्वामीनारायण संप्रदाय के अंदर भगवान स्वामीनारायण ने खुद अपने हाथों से छह मंदिरों की स्थापना की। जैसे वर्तमान में हम लोग पिरामिड जो है वहाँ पे जाके बैठते हैं, वहाँ ध्यान कर पाते हैं। ध्यान तो घर पे भी कर सकते हैं, पिरामिड्स के अंदर ही क्यों आते हैं आप? क्योंकि वहाँ पे ऊर्जा जो तत्व है वो ज़्यादा है वहाँ पे। तो मंदिरों का भी आप आकार देखेंगे तो कुछ कुछ मंदिर हमारे जो शिखर बने हुए हैं उसको शिखर कहते हैं, पिरामिड कहते हैं। तो उसके नीचे बैठने से जैसे संसारी लोग हैं, गृहस्थ लोग हैं, कभी व्यवहार से परेशान, परिवार से परेशान, शारीरिक बीमारियों से परेशान जब होते तो जाए तो कहाँ जाए, उनको कुछ तो चाहिए जहाँ जाके उसको परम शांति मिले। तो उस तरह से भगवान स्वामीनारायण ने उस समय पे छः मंदिरों खुद अपने हाथों से बड़े बड़े मंदिर बनाए। तो आज भी ये संप्रदाय मंदिरों की ही स्थापना करता आया है और वर्तमान में भी देश विदेशों में बड़े बड़े मंदिर की स्थापना कर रहे हैं और लोगों को भक्ति मार्ग के अंदर आगे बढ़ने को, ध्यान करने को कह रहे हैं, यही सिखा रहे हैं। शाकाहार के ऊपर ही जोर दे रहे हैं कि शाकाहारी बनिए और ध्यान करिए। हम लोग सुबह उठते ही सबसे पहले ध्यान करना होता है। स्वामीनारायण संप्रदाय के अंदर पांच टाइम ध्यान करने का कहा गया है कि हर व्यक्ति को जो भी स्वामीनारायण संप्रदाय में उसको पांच टाइम ध्यान करना है कंपलसरी, जिसको हम मानसिक पूजा कहते हैं कि मैं भगवान का भक्त हूँ और भगवान को देह भाव छोड़कर आत्म भाव से भगवान की भक्ति करता हूँ। वैसे हम लोग भी सब भगवान को मानते हैं, आध्यात्मिक सब लोग सात्विक है, तो कहते कि प्रत्यक्ष पूजा करो या मानसिक पूजा करो, किसका फल ज़्यादा मिलता है? वचनामृत के अंदर भगवान को प्रश्न पूछा था, तो भगवान ने यही कहा कि आप ध्यान में रहकर भगवान की पूजा करें, प्रत्यक्ष पूजा करें, जिसके अंदर भाव है वही भक्ति श्रेष्ठ है। तो भाव को प्रधानता दी गई है स्वामीनारायण संप्रदाय के अंदर।
बहुत सुंदर। मैं दोस्तों आप सबको बताना चाहूँगी कि हम हमारा pmc pssm का बहुत वर्षों से स्वामीनारायण आश्रम के साथ हमारा इनके साथ एक एकत्व हम महसूस करते हैं। और सुनील भगत जी ने ना सिर्फ वो गंगा आरती तो इतनी खूबसूरत कराते ही हैं, साथ ही साथ सभी को जो आते हैं उनको ध्यान भी कराते हैं। तो इसीलिए मैंने इनको इनके, इनके इंट्रोडक्शन में बताया था कि ये ध्यान और आ, आरती का बड़ा खूबसूरत कल्मिनेशन बोल सकते हैं।
जी। आ, patriji को सबसे पहले मैं मिला था यहाँ पे जब इंटरनेशनल योगा फेस्टिवल होता है, उनमें वो आयोजन भी हम लोगों ने स्वामी विशुद्धानंद जी साथ और आचार्य गंगाराम जी सब लोग मिलके किए थे, उसमें उनको आमंत्रित किया था। उस समय पे उनको जो देखा हमने कि जैसे आपने कहा कि guru कैसे होने चाहिए, तो guru के पास जाते ही परम शांति की अनुभूति हो एक तो, और अपनापन जिनकी आगे लगे, तो वैसे patriji को देखा। और मैं भी जैसे कहा पांच टाइम मानसिक पूजा करनी चाहिए, मैं भी करता था, मगर जब से ये परंपरा जो पिरामिड्स के अंदर है कि सांसों के माध्यम से ध्यान करते करते आप उस लेवल तक पहुंच सकते हैं, तो जब से ये सीखा मैंने भी पिरामिड्स में आकर ध्यान patriji से सीखा, उसके बाद मैंने यहाँ पे घाट के ऊपर रोज़ ध्यान करने का संकल्प किया था और patriji को मैंने वचन दिया था कि ये ध्यान की परंपरा अब अविरत चलती रहेगी। गंगा के तट से जैसे गंगा जल बहरे, गंगा जी बहरे, वैसे ही ये ध्यान की परंपरा अविरत चलती रहेगी। तो हर साल आप लोग आके इसको और बूस्ट करते हो तो हम लोगों को भी खूब आनंद आता है। और जो लोग कई बार बिल्कुल अनजान हैं, जिनको ध्यान क्या ही पता ही नहीं है, वैसे वैसे लोग आके बैठते हैं और उनका जब रिव्यू हम सुनते हैं और इनको इतनी शांति होती है, क्योंकि देखो गंगा का तट है और उसमें भी अगर ध्यान करने को मिल जाए तो तो सोने पे सुहागा है। तो आज भी मैं patriji को जो वचन दिया था उसका पालन कर रहा हूँ।
हम सभी कर रहे हैं <laughs> पर हाँ, आप विशेष रूप से आप तो जैन सर, आप आपसे पूछना चाहूँगी कि आ, हम जब बात कर रहे थे तो आपने ड्यूअलिज्म नॉन ड्यूअलिज्म की बात करी, तो जिसको हम अद्वैत भी शायद बोलते हैं, तो हम अद्वैत से क्या समझते हैं? मतलब बड़ा डिफिकल्ट वर्ड लगता है सुनने में, आप कुछ आसान शब्दों में हमें बताइए।
अद्वैत को इंग्लिश में कहते हैं नॉन ड्युअलिज्म, मतलब दूसरा नहीं। तो जब हम अपीयरेंस में देखते हैं, इस वर्ड को, सृष्टि को देखते हैं, तो यहाँ पे अनेकता है। मैं अलग हूँ, ईश्वर अलग है, जगत अलग है। इसका अंडरलाइंग प्रिंसिपल वो एक ही तत्व है, वो परमात्मा ब्रह्मन, वही एक तत्व है जो सब जगह व्याप्त है और वो तत्व मैं स्वयं हूँ। ये ये जो अद्वैत वेदांत हमको ये कहता है, अहम ब्रह्मास्मि, मैं ही वही तत्व हूँ। इन अपीयरेंस मुझको जो प्रतीत होता है ये अनेक स्वरूप है, द्वैत है, लेकिन वास्तव में वह तत्व सब जगह एक सा एक समान व्याप्त है। अहम ब्रह्मास्मि अयम आत्मा तत्वम असि, और उसको आप स्वयं महसूस कर सकते हैं।
सर, ये जो आप बात कर रहे हैं तो मुझे याद आ रहा है कि ओशो के जब डिस्कोर्सेज सुनती थी तो ओशो सभी को बोलते थे कि आपके अंदर विराजे भगवान को मेरा प्रणाम। फिर patriji को मैंने सुनना शुरू किया तो सर बोलते थे my dear friends, my dear gods, my dear masters. हमें ऐसा प्रतीत क्यों नहीं होता कि हम वो गॉड जो हम कह रहे हैं अहम ब्रह्मास्मि, तो हमें ऐसा लगता तो नहीं है कि हम वो गॉड हैं। इसके बारे में क्या कहेंगे सर?
हेलो, पत्री सर और ओशो, उन्होंने अपने जीवन उस भग, अपने अंदर उस भगवत सत्ता को महसूस किया और वो भगवत सत्ता सब में व्याप्त है, इसलिए वो उस भगवत सत्ता को प्रणाम करते थे। ओल्ड टेस्टामेंट बाइबल में भी लिखा है कि God has created man in his image. Gita भी बोलती है कि आप भगवान के अंशी हैं, लेकिन उपनिषद इस बात को कहते हैं, रमन महर्षि ने बताया कि जब तक आप की इंद्रियां, आपका मन बाहर की ओर है, बहिर्मुखी है, तो आप इस जगत प्रपंच में, इस डाइवर्सिटी में पड़े रहेंगे। यदि आपको उस भगवत स्वरूप को जानना है तो आपको अंतर्मुखी होना पड़ेगा। You have to withdraw inward. Meditation उसका एक तरीका है जिससे आपका माइंड वन पॉइंटेड होता है। और उसके बाद सेल्फ इंक्वायरी के जरिए जो रमन महर्षि ने बताया, जब आप अपने आई को तलाश करने निकलते हैं तो ये अहंकार वाला आई, मैं, जो कि सबका अलग अलग है, जिसको मन कहते हैं, वो गिर जाता है और इसका सोर्स जो है वो वही परमात्मा है जो सब में मैं के रूप से स्थापित है।
धन्यवाद सर, बहुत सुंदर। इप्सिता जी, आपसे जानना चाहूँगी कि अच्युतानंद जी ने भी कुछ नॉन ड्यूअलिज्म पे बोला है क्या?
जी, उन्होंने बहुत सुंदर तरीके से शून्य संहिता में बोला है। वैसे वो एक लाख चौरासी हजार ग्रंथ लिखे हैं, उनमें से शून्य संहिता में उन्होंने व्यक्त किया है, शून्य शून्य महाशून्य, शून्य मध्य निरंजनम, निरंजनम मध्य ज्योति, ज्योति मध्य भगवानम। वो जो निर्गुण निराकार रूप है वो शून्य है, निर वो अद्वैत है, फिर भी वो ही शून्य ही साधक जब साधना करता है अपने अंदर की शून्यता और बाहर की शून्यता में लीन होता है, एकाकार होता है, तभी वो परम ज्योति परम ब्रह्म तत्व को महसूस करता है।
वाह, कितना खूबसूरत आपने श्लोक, संस्कृत में तो श्लोक बोलते हैं, पता नहीं आपकी लैंग्वेज में क्या बोलते हैं। तो बहुत बहुत खूबसूरती से आपने हमें ये याद कराया कि इनसाइड एंड आउटसाइड में एक oneness, total oneness.
Yes yes, total oneness.
या सर सर एक बात आपसे जानना चाहूँगी कि जैसे रमन महर्षि ने भी क्वेश्चन पूछते थे कि आप अपने आप से पूछिए who am आई, तो ये प्रश्न का क्या सिग्निफिकेंस है और इसमें क्या हो जाता है ऐसा करने से?
रमन महर्षि कहते थे कि आप सच्चित आनंद हो, I am सच्चित आनंद, मैं ब्रह्म स्वरूप हूँ। जब हम आपसे आपका परिचय पूछते हैं तो आप अपना क्या परिचय देते हैं? आप अपने देह और मन का परिचय देते हैं। मेरा ये नाम है, मेरा ये गांव है, मैं यहाँ पर पैदा हुआ, ये मैंने शिक्षा पाई। कहते ये है अहमकार, अहं अहम का, मेरा अपना निज का जो ये देह है, मन है, बुद्धि है, इंद्रियां, इसको मैंने एक आकार दे दिया। तो जब मैं इस मैं को देखता हूँ अपने अंदर तो मैं पाता हूँ इसका कोई आकार नहीं है, ये मैं वास्तव में एक विचार है, I thought. तो रमन महर्षि कहते थे आप अपने अंदर आंख बंद करके इस आई को खोजें, what is this I, who am I. तो जितने भी इसके आंसर आएंगे वो सारे के सारे आंसर आपको निगेट करने पड़ेंगे। You are not this, आपको आंसर आया मैं H C Jain, not this, ये आपके देह का परिचय है। मैं एक जैन हूँ, ये आपके संप्रदाय का। जितने भी आंसर आएंगे वो सब नेति नेति करके खत्म हो जाएंगे। Then a time will come, फिर कोई आंसर नहीं रहेगा और ये जो मैं है, झूठा मैं, false I, it will merge into the source. और जो वो सोर्स है वही वो ब्रह्म स्वरूप सबके अंदर व्याप्त शाश्वत मैं है।
बहुत सुंदर सर, मुझे कबीरदास जी का एक कहा हुआ गीत याद आ गया, नेति नेति कह गाया मोरा साधु भाई। तो I am not this, not that, not that, not that. बहुत सुंदर। तो इप्सिता जी आप बताइए अच्युतानंद जी भी के बारे में, उनकी टीचिंग्स के बारे में कुछ बताइए हमें।
उन्होंने जैसे उन्होंने अष्टांग योग का सिद्ध किया था, तो उन्होंने जंत्र तंत्र मंत्र, ज्योति छाया बाण हज और समाधि, इन्होंने ये विधि से,
ये थोड़ा सा इसका डिस्क्रिप्शन दीजिए, because ये तो सिर्फ नेम्स हैं।
हाँ डिस्क्रिप्शन में मैं सिंपल सा बताती हूँ कि वैष्णव कौन है। उनकी परिभाषा में हम जानते हैं कृष्ण भक्त वैष्णव कहलाते हैं। कृष्ण की परिभाषा उनके लिए ये है कि दया, शांति, क्षमा, ये सब कृष्ण की महिमा। और ये जो गुण है जिनके पास, वही वैष्णव है। और ये वैष्णव को ये साकार रूप से ये सब भाव है और उनको प्राप्त करने की विधि उन्होंने कहा कि ज्ञान मार्ग। ज्ञान मार्ग यानी आत्मज्ञान का मार्ग। और आत्मज्ञान कैसे करें? साधना करके करें। वो साधना क्या है जो आप लोग सब करते हैं? ध्यान करके करें। और ध्यान के माध्यम से क्या करें? अपनी ही अंदर की ज्योति को प्रकाशित करें, अपनी ही छाया को हटाएं।
Dark side, I think.
वही
By Chaya, do you mean the dark side? The dark side.
छाया उन not exactly dark side, उन्होंने छाया के ऊपर बहुत साधना की है। मतलब आप अगर धूप में खड़े रहें और अपनी ही छाया के प्रतिबिंब को देखें, उनमें क्या प्रतिबिंब नहीं आ रही है, उससे आपकी स्थिति समझाती है। बहुत गूढ़ बातें हैं तो वो हम अभी बातें नहीं करेंगे, हम सिंपल से बात करेंगे। हर एक पिरामिड मास्टर एक वैष्णव है, क्योंकि उसमें दया है, शांति है, क्षमा है और प्रेम है। इतना ही है, सिंपल है कि हम सब प्रेम युक्त है और प्रेम श्रद्धा भाव से, जैसे भगवत जी भी बोले कि जो भक्ति मार्ग में है उसमें भाव है। अगर हम ध्यान भी करें और भाव नहीं है, वो ध्यान गहरा नहीं होगा। तो वही बता रहे हैं कि प्रेम पूर्ण भावपूर्ण जब हम ध्यान करते हैं, साधना करते हैं, तो फिर वो ब्रह्म को प्राप्ति के लिए सहज होता है।
ये काफ़ी संतों ने भी बोला है, मानो नहीं जानो।
यस।
तो आप खुद एक्सपीरियंस कीजिए, ऐसे नहीं कि बस मान लो कि हाँ ऐसा होता होगा। काफ़ी गुरुओं ने इस बात पर प्रकाश, मतलब एम्फेसाइज किया इस बात को। तो आप स्वामी जी आप बताइए स्वामी नारायण जी की कुछ टीचिंग्स के बारे में।
तो स्वामीनारायण भगवान ने भी यही कहा, ध्यान करने से पहले या भक्ति करने से पहले सबसे पहले अपना देह भाव भूलना पड़ेगा। हमारे तीन देह, स्थूल, सूक्ष्म और कारण, मैं तीनों शरीर से, देह से परे हूँ। सबसे पहले तो ये आपको भावना करने के बाद एक स्थान पर बैठना है। स्थूल, सूक्ष्म और कारण, तीन शरीर से परे हूँ। फिर स्व जागृत, स्वप्न और सुसुप्ति, तीन अवस्थाएं हम सबकी, तीनों अवस्था में हम रहते हैं। तो तीनों अवस्था से भी मैं परे हूँ, ये एक भाव अपने अंदर जगाना है। फिर तीन प्रकार की जो हमारी सत्व, रज और तम, तीन प्रकार की हमारी प्रवृत्तियाँ होती है। कभी कभी आप लोगों भी प्रवृत्ति इसको समझने के लिए कभी कभी आपको होता है मैं ध्यान करूँ, तुरंत बैठ जाऊँ, ध्यान करने का मज़ा आता है। कई बार होता है ध्यान का समय हुआ है फिर भी मन नहीं लग रहा है, क्योंकि उस समय पे हमारी तामस वृत्ति होती है। कई बार राजस वृत्ति होती है हमारी कि भाई ये कर लूँ वो कर लूँ, इधर उधर भाग लूँ। तो तीनों अवस्था जो हमारी तीनों वृत्तियाँ हैं हर दिन बदलती रहती है। तो जिस समय पे आप सत्वगुण में होते हो उस समय पे आपको भक्ति करने का मन होता है, राजस में होते हो तो खाने पीने का, घूमने फिरने का ये मन करता है। जब आप तमस में होते हो तब आपको लगता है आलस्य, सोना, ये कभी कभी ये नहीं करना वो नहीं करना, ऐसा मन होता है। तो स्थूल, सूक्ष्म और कारण तीन शरीर से परे हूँ, जागृत, स्वप्न, सुषुप्ति तीन अवस्था से पर हूँ, और सत्व, रज और तम तीनों गुणों से पर हूँ। ऐसा जब तक आप अपने अंदर स्थापना नहीं करोगे उस तब तक आपका ध्यान नहीं लग सकता। ये करने के बाद फिर भक्ति में आगे बढ़ना है, ध्यान में आगे बढ़ना है।
जी, इसी अवस्था को हमारे पत्री सर ने भी बोला कि शुद्ध सत्व, शुद्ध सत्व में आगे, और ओशो ने इसका बताया तुरिया अवस्था के बारे में ओशो ने काफ़ी बात करी जो बियॉन्ड है हमारी। जी, सो बहुत सुंदर सर। जैन सर, आपसे जानना चाहूँगी कि आप निसर्गदत्त महाराज से भी आपका लगाव होना शुरू हुआ, तो वो कैसे आए सर लाइफ में और उन्होंने उनसे क्या सीखने को मिला?
हेलो, निसर्गदत्त महाराज भी अद्वैत परंपरा के एक बहुत ही अद्भुत संत हैं और वो ऐसे विशेष संत रहे कि विदेश से लोग फ्रांस से आते, जर्मनी से आते और उनका एक छोटा सा कमरा होता था, वो एक चाल में रहते थे दस बारह लोग, और वो घंटे दो घंटे उनसे ज्ञान मार्ग में चर्चा करते और उनको कहते नाओ मैंने आपको दे दिया, मैंने आपको सिखा दिया, you can go. और कुछ लोग जो नहीं सीखने वाले होते उनको ब्लंटली कह देते आप चले जाएं। तो उन्होंने सैकड़ों लोगों को realization after allowing them to stay only for few days दे दिया। तो उनका एक ऐसा सूत्र है, वो इतना अद्भुत है, वो कहते हैं कि आपका जो एसेंस है वो है मैं हूँ। आप मैं कौन हूँ पे भी ना जाएं, you stay simply I am, that is the beingness, I know I am. Bible भी कहता है I am that I am, I am God. तो I am में क्या है, केवल आपका होनापन है। आप हमेशा होते हैं, होने पहले होते हैं, उसके बाद कोई क्रिया करते हैं, उसके बाद कुछ सोचते हैं, उसके बाद तो आपका होनापन हमेशा ज्यों का त्यों रहता है।
अभी मैं आपसे पूछूं दस साल पहले आप थे, आप कहेंगे हाँ मैं वैसा ही था। तो that is a common thread, that is called beingness. तो उन्होंने एक शरीर की और व्याख्या करी उनके guru ने। उन्होंने कहा चार शरीर हैं, एक स्थूल शरीर है, एक सूक्ष्म शरीर जिसमें मन आता है, एक कारण शरीर जो निद्रा में आता है जिसमें स्टेट ऑफ फॉरगेटफुलनेस, सब कुछ आप भूल जाते हैं, और फिर महाकारण शरीर जिसमें I am आता है, शुद्ध I am. तो उन्होंने कहा बस just you stay in your being. और कब आप स्टे करोगे बीइंग में? जब आपका अहंकार, it will be beyond the sense of personality, क्योंकि उनकी दृष्टि में व्यक्तित्व जो है वो पूरा भ्रांति है। और जैसे ही आप शुद्ध I am पे ठहरते हैं, you become existence, consciousness and bliss, that is Satchit Anand. और हमारा जो ग्रुप चलता है उसमें काफ़ी लोगों को इस सिंपली इस सूत्र पे काम करके that sense of blissfulness वो आने लगा है।
बहुत सुंदर sir, thank you so much. Ipshita ji, आपके जीवन में आप ध्यान अभी दो हज़ार कौन सी ईयर में आया था? बीस। तो उससे पहले आप किस guru के प्रति आप आकर्षित हुई थी और क्यों?
मेरे प्रथम guru मेरे माता पिता,
तो सभी के हैं।
वो खास इसलिए क्योंकि हम उन्होंने ये प्रेरणा दी है हर एक guru से सीखो। और कई संत और महापुरुष हमारे घर आते थे और हम भी सभी के सानिध्य में जाने का सौभाग्य हमें मिलता था। और ऐसे ही एक माता है, माता कृष्णा, जिनके अलौकिक संपर्क में ये आना मैं समझती हूँ ये जीवन का एक बहुत बड़ा सौभाग्य है, जिनके माध्यम से मैं अच्युतानंद जी को कुछ थोड़ा रत्ती भर जानने का सौभाग्य मिला है। जैसे अच्युतानंद महापुरुष, उनकी जो बात है भक्ति मार्ग और ज्ञान मार्ग का एक सुंदर सा सम्मिश्रण। तो जैसे हम ऑटोग्राफ बायोग्राफी ऑफ योगी में भी पढ़े हैं, ऐसे बहुत संत हैं भारतवर्ष में जो जिनके एक साथ दो शरीर दिखेंगे। एक माता है जो अनाहार मतलब बिना खाए बहुत साल रहे हैं, ऐसे बहुत सारे संत हैं। वैसे ही माता कृष्णा एक अलौकिक हैं जिनके सानिध्य में मैं ध्यान करने समय जब हम जगन्नाथ मंदिर जाते हैं, ऐसे ही भक्ति में बैठे होते हैं और अचानक आप देखते हैं कि उनके हाथों में एक सोने की पोथी आ जाती है। ऐसा मैंने सोचक्षु से देखा है। तो ऐसे बहुत सारे घटनाएं हैं जो उनके साथ अनुभव हमने किया है कि कैसे दिव्य वो दिव्यता की छवि, उसका अनुभव आपको होता है तो उसकी महक आपके जहन में रह जाती है कि ब्रह्म सचमुच है। और आप जब अभी बोल रहे थे कि हम सब में काया में उपासना की बात, तो उस उन्होंने भी वही कहा, जंत्र यानी कोई जंत्र नहीं, जंत्र यानी यह शरीर, और तंत्र यानी तन तारती इति तंत्र, इस तन को जो तारण तारण करे, रक्षा करे, वही तंत्र, और मंत्र एक प्रयोग। तो उन्होंने, वो माता ने ये बताया था कि इस शरीर को जंत्र बनाकर ब्रह्म की मंत्र को अनाहत में स्थापित करो, सबसे प्रेम करो, सबसे प्रेम करो, तभी वही स्थिति अहम ब्रह्मास्मि, वही स्थिति तत्वमसि।
जी धन्यवाद, बहुत सुंदर। सो so, um, अंत में मैं आप सभी से ये uh, एक अपनी मतलब लाइफ की हाईएस्ट जो आपने अपने जीवन काल में अभी तक हाईएस्ट चीज़ जो सीखी है गुरुओं से, क्योंकि हमारे पत्री सर बोलते थे सभी से सीखो, उनके हिसाब से कोई guru एक यहाँ बैठा हुआ व्यक्ति नहीं है, उनके हिसाब से सभी में guru है। तो मैं आप सभी से ही जानना चाहूँगी कि आपकी हाईएस्ट लर्निंग इस लाइफ टाइम में क्या रही है। सुनील भगत जी।
जी। अब मैंने अपने जीवन में सेवा मुक्तिश्च गम्यताम इस सूत्र को अपनाया हुआ है कि सेवा करने से जो खुशी मिलती है ना, वो मुझे और कहीं नहीं मिली। आप लोगों को भी अनुभव होगा, आपको वो कोई चीज़ बहुत अच्छी लगती है और आपने दुकान पे जाके खरीदी और कोई भूखा व्यक्ति वहाँ खड़ा है और वो उसने मांग लिया मैं दो दिन से भूखा हूँ, तो आप अगर उसको देंगे उतना आनंद नहीं, आ, आ, जितना आनंद उसको देने में आएगा उतना आपको खाने में नहीं आएगा। आप जैसे कहीं ट्रैवल कर रहे हैं, कोई दिव्यांग या कोई व्यक्ति ऐसा बुजुर्ग खड़ा है, आपने खड़े होके उनको सीट दे दी तो आपको खड़े होने में थकान नहीं लगेगी क्योंकि आपने उनको अपनी सीट दी है। तो मैंने अपने जीवन में सेवा मुक्ति से गम्यताम, सेवा को ही अपना जीवन माना है। और एक चीज़ मैंने ये भी देखी है कि कोई भी व्यक्ति अगर आपके पास आता है, कोई कार्य लेके, कोई सेवा लेके, कोई प्रॉब्लम्स लेके, तो आपके पास परमात्मा ने तभी भेजा है कि आपकी क्षमता है, आप उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे। वो व्यक्ति के आगे देखो, समस्या हर एक जीवन में आती है, समस्या के पीछे ही समाधान होता है, मगर समस्या इतनी बड़ी लगती है हमें कि पीछे का समाधान नहीं दिखता है। तो उस समय पे हम लोग अगर उसके साथ खड़े रहेंगे, चलो मैं तुम्हारे साथ खड़ा हूँ, और ये समस्या का समाधान निकल जाएगा। तो उस तरह से मेरे जीवन में मैंने अपना है, कोई भी व्यक्ति अगर मेरे पास कोई समस्या कुछ भी लेके आता है तो मैं उसको तुरंत हाँ बोलता हूँ। कई बार मैंने भी सोचा ये काम कैसे हुआ, ये तो मुझे आता भी नहीं था, इतनी मेरी पहचान भी कैसे हो गया इनका काम। तो परमात्मा आपके पास उसी व्यक्ति को भेजता है जो आपके पास क्षमता है, आप उसको कर दिखा दे, और अगर नहीं होती तो परमात्मा खुद आपके पास आके आपको मार्गदर्शन करता है। क्योंकि परमात्मा कोई बांसुरी लेके या तीर कमान लेके नहीं आएंगे, हर किसी के पास परमात्मा आते हैं तो इसी रूप में आएंगे। जैसे आप लोग खड़े बैठे हैं, हम लोग यहाँ हैं, हर किसी के अंदर परमात्मा का वास है। तो उन सब की सेवा परमात्मा का भाव रख के करिए। हमारे यहाँ अन्न क्षेत्र चलता है दोनों टाइम, उसके अंदर पूरे शीशम झाड़ी या इस विस्तार के जितने भी लोग रहते हैं उनको हम भोजन प्रोवाइड कराते हैं तीनों टाइम, दोनों टाइम, मतलब सुबह और शाम। तो वही सेवा इतनी अच्छी लगती है कि उसका मैं वर्णन नहीं कर सकता।
धन्यवाद, धन्यवाद। जैन सर, आपका एक लंबा एसोसिएशन हमारे साथ, आपकी हाईएस्ट, और आपने कितना अपने मतलब बहुत आप वेल रेड भी हैं, वो वेल प्रैक्टिस्ड भी हैं, आप अपनी लाइफ की हाईएस्ट टीचिंग कौन से guru से आपने क्या पाया?
पत्री सर से बहुत सीखा। पत्री सर का level of awareness, he he has been a great master, a realized sage. और उनसे और बाद में ये रमन महर्षि की टीचिंग और निसर्गदत्त महाराज से अब मेरे अंदर ये बात पूरी तरह से समा गई है कि मैं इसी क्षण अभी परमात्मा हूँ, मैं एक व्यक्ति नहीं, मैं अस्तित्व हूँ। ये बात पूरी तरीके से हमेशा मेरे अंदर चलती रहती है। और मैं डूअर नहीं हूँ, मैं एंजॉयर नहीं हूँ। डीड्स are done, एक हायर शक्ति ही सारे अस्तित्व में करा रही है। उस डिवाइन डिजाइन में चूंकि अब मैं बोल रहा हूँ तो ये अस्तित्व ने एक मौका मुझको दिया। So deeds are done, events happen, I am not the doer, I am not the enjoyer.
बहुत सुंदर सर, बहुत सुंदर। इप्सिता जी,
मैंने भी अपना लाइफ का हाईएस्ट लर्निंग patriji से ही लिया, क्योंकि patriji के मिलने के बाद लाइफ का पर्पस मिला। जब लाइफ का पर्पस मिला, हर पल में लर्न कर रही हूँ, हर पल सीख रहे हैं। तो हाईएस्ट लर्निंग अभी मुझे लगता है हर पल की है, इस पल की है, now moment की है, the power of now है। इस इस पल में क्या लर्निंग है, इस पल में क्या लर्निंग है, वो That is the highest learning for me.
जी तो दोस्तों, इस बहुत ही सुंदर सत्र को मैं उसको विराम। सर आप आया,
एक इंसिडेंस मैं सुनाना चाहता हूँ। जब पत्री सर को मैंने पहली बार निन्यानवे में देहरादून बुलाया और वो मेरे घर पे ठहरे नॉर्थ इंडिया में, देहरादून में ध्यान का प्रचार प्रसार करने, और उसके बाद वो गए तो he he gave me the book of Eckhart Tolle, Power of Now. Now it is fully implemented in me. So master के कभी कभी के जो प्रयास होते हैं, जो हमको लगता है कि it is based on doership, वो किताब थोड़ी पढ़ी नहीं पढ़ी, बट अब वो पूरी तरीके से अपने अंदर उतरी है।
बहुत सुंदर सर, यही शायद हम सभी की लाइफ का यही एम है, सिर्फ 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 पढ़ते थोड़ा ना रहना है, आपको अपने भीतर आप कितना उतार पाते हैं। तो दोस्तों अंतिम मैसेज हम सभी का, मैं एक लाइन में, गोरखनाथ जी की एक लाइन में उसको मैं समराइज कर सकती हूँ। हसीबा खेलिबा करिबा ध्यान।